जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है भजन संहिता की पुस्तक, उसका इक्यानवे अध्याय और उसका पंद्रहवां वचन। वचन कहता है, जब वो मुझे पुकारेगा तब मैं उसे उत्तर दूँगा, संकट के समय मैं उसके साथ रहूँगा, मैं उसे छुड़ाऊँगा और उसका सम्मान बढ़ाऊँगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए। दोस्तों, आप सोचिए, हम किस परमेश्वर की पूजा करते हैं, हम किस परमेश्वर के साथ हैं, कौन है परमेश्वर जो हमारा इतना ख्याल करता है, हर पल का, हर क्षण का वो हमारा ख्याल करता है, वो हमारे साथ रहने का वादा करता है। अद्भुत पिता हमें मिला है, हम अद्भुत पिता की संतान हैं। वो कहता है कि तू जब मुझे अपने दिल से प्यार करता है, जब तू मुझे अपने मन से प्यार करता है, जब तू मुझ पर विश्वास करता है, तो मेरे नियम, मेरे कानून तेरे जीवन में लागू हो जाते हैं। और उसका नियम क्या कहता है कि जब वो मुझे पुकारेगा तब मैं उसे उत्तर दूँगा। दोस्तों, उसका प्यार अद्भुत है। उसने किसी शर्त पे प्यार नहीं किया है। वो सिर्फ ये चाहता है कि हम उस नियम के अनुसार, उसके प्यार के अनुसार, उसके कहे अनुसार उसके चरणों में आए, उससे कहें, उसे ढूंढें, उसकी राह खोजें, उससे प्यार करें, उस पर विश्वास करें और उसे पुकारें। जब हम पुकारेंगे तब वो हमें उत्तर देगा। और उत्तर क्या देगा? वो कहेगा कि मैं तेरे साथ हूँ। वो कहेगा कि संकट में मैं तुम्हारे साथ रहता हूँ। हालेलुया। और सबसे उत्तम बात कि देखिए, वो हर घड़ी हर संकट से बचाकर, गरीबी से छुड़ाकर, दरिद्रता से छुड़ाकर, पापों से छुड़ाकर, श्रापों से छुड़ाकर वो हमें सम्मान देना चाहता है। वचन कहता है कि वो हमें छुड़ाएगा और सम्मान देगा। दोस्तों, कभी आपने सुबह की शुरुआत ये सोचकर की है कि आज मैं अपने पिता, अपने परमेश्वर को सम्मान दूँगा दुनिया के सामने? दोस्तों सोचिए, जब हम अपने दिन की शुरुआत करते हैं, कभी आपके जहन में यह बात आई है कि नहीं, आज का मैं दिन शुरू करूँगा पिता को सम्मान देते हुए, आज मैं अपना कार्य शुरू करूँगा पिता को सम्मान देते हुए, आज मैं अपने दोस्तों से मिलूँगा पिता को सम्मान देते हुए, आज मैं इस दुनिया में कदम रखूँगा पिता को सम्मान देते हुए। दोस्तों, वो कहता है कि मैं अपने बच्चे को छुड़ाऊँगा और उसे सम्मान दूँगा। हे पिता, तू महान है, तू जैसा कोई नहीं पिता, तेरे जैसा दिल किसी का नहीं है, तेरे जैसा प्यार किसी का नहीं है। दोस्तों, मुझे याद आती है एक घटना दानियल की पुस्तक में है। शद्रक, मेशक, अबेदनगो, ये तीन मित्र थे दानियल के और अद्भुत थे, वफादार थे, प्यार करते थे परमेश्वर से। नबूकदनेस्सर के सामने वो आए और नबूकदनेस्सर की जो सूचना थी, उसका जो कानून था, उसके खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठाई। वो कानून क्या था कि नबूकदनेस्सर किसी मूर्ति को पूजना चाहता था, लेकिन शद्रक मेशक अबेदनगो कहते थे कि मेरा पिता सर्वशक्तिमान है और मैं उसी को सर्वसम्मत से पूजूंगा। हालेलुया। लेकिन उसे उसने नबूकदनेस्सर राजा ने सामने आग की भट्टी जला दी। हालेलुया। आपको याद होगा वो दृश्य, उन्होंने गुनगुनाते हुए, वो स्तुति करते हुए, आराधना करते हुए शद्रक मेशक अबेदनगो उस आग की भट्टी में चले गए। उनके सैनिकों ने गलती की, शद्रक मेशक अबेदनगो के उन्होंने हाथ पैर बांध दिए। हालेलुया। उन्होंने मुंह नहीं बांधा। हालेलुया। और उस मुंह से उस पवित्र परमेश्वर की स्तुति आराधना करते रहे और वो अपने वादे के मुताबिक, वो अपने कहे के अनुसार, वो अपने नियम के अनुसार उस आग की भट्टी में सामने दिखा। उस राजा को दिखा कि वो तीन लोग थे, ये चार कहाँ से आ गए। हालेलुया। और उस राजा ने उनको बाहर निकाला और नतमस्तक किया। उसने कहा कि तुम्हारा परमेश्वर ही सर्वशक्ति है, तुम्हारा ही परमेश्वर पूजने के महिमा के योग्य है। और शद्रक मेशक अबेदनगो को परमेश्वर के नियम के अनुसार सम्मान मिला, उन्हें उच्च पद मिला। हालेलुया। उन्हें समाज में मान मिला। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरा हर वचन सत्य है और तेरा हर वचन सिद्ध है। तू जो कहता है वो करता है, तू जो कहता है वो होता है। बस हमें तेरी राह को, तेरी बाट को जोना है। हमें पूरी तरीके से, ईमानदारी से तुझे अपने जीवन में सम्मान देना है, तुझे पूरी तरीके से नमन करते हुए अपने जीवन में आगे बढ़ना है। आइए हम प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, इस पल के लिए परमेश्वर जो तूने हमें आज़ादी दी है, परमेश्वर जो तूने हमें सोच दिया है, परमेश्वर जो तूने अपनी आत्मा हम में दी है, हम धन्यवाद देते हैं। परमेश्वर तूने हमारा जीवन बदल दिया, तूने हमें पूरी तरीके से बताया कि तू हमसे कितना प्यार करता है। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए तेरा आशीष मांगते, बुद्धि मांगते परमेश्वर, ताकि हमारा विश्वास, हमारा प्यार वो दृढ़ता के साथ हमारे अंदर बस जाए। चाहे कोई संकट आए, चाहे कोई दुविधा आए, चाहे कोई परीक्षा आए, लेकिन हम सर्वशक्तिमान की महिमा करते हुए उस विश्वास की ढाल के साथ अपने जीवन में आगे बढ़ते जाएंगे और दुनिया को बताएंगे कि हमारा पिता जीवित है, हमारा यीशु जीवित है और वो हमारे अंदर रहता है। आमीन, आमीन, आमीन।